नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 2 सितंबर 2022 और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर डेली Current Affairs सेशन में। मेरा नाम है मंगेश कुमार। साथियों, आज हम इंपॉर्टेंट Current Affairs जो भी हैं आज के, उनको बहुत ही अच्छे से यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए और वीडियो पर पूरी बनी रहिएगा, आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। सेशन को जल्दी से लाइक कर दीजिए आप लोग। चलिए हम सबसे पहले अपना जो है सेशन को जो है साथियों शुरुआत करते हैं और सेशन को जल्दी से आप लोग शेयर कर दीजिए। देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूं साथियों इन्फॉर्मेशन के लिए। जो हमारा ये डिस्काउंट जो चल रहा था साथियों, उसको आगे बढ़ा दिया गया है, 5 सितंबर तक कर दिया गया है अब इसको, क्योंकि ये बैच कब से शुरू हो रहे हैं, 5 सितंबर से ये बैच शुरू हो रहे हैं हमारे missionsdm 2.0 और समर्पण बैच। अगर अभी भी आपने नहीं ज्वाइन किया है और आप सोच रहे हैं कि डिस्काउंट समाप्त हो गया अब हम कैसे करें, तो अभी डिस्काउंट आगे बढ़ा दिया गया है। अगर अभी भी आपका मूड है ज्वाइन करने का, एनरोल कराने का इन बैचेस में, तो जल्दी से एनरोल करा, करा, करा लीजिए अपने आप को। 77% का डिस्काउंट अभी आगे एक्सटेंड कर दिया गया है 5 सितंबर तक। क्लियर दोस्तों? इसके लिए अगर आपको 77% ऑफ लेना है, डिस्काउंट लेना है, तो आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero. Mission S D M two point zero क्या है साथियों? यहाँ पर आप लोगों की पी सी एस की प्रिपरेशन कराई जाती है। आप चाहे मतलब यू पी पी सी एस के लिए 2023 के लिए तैयारी कर रहे हो या 2024 या आगे की भी, तो यहाँ पर आप लोगों की कंप्लीट प्रिपरेशन यहाँ पर आपको कराई जाएगी। यहाँ पर टेस्ट भी आपके लिए आपके लिए जाएंगे प्रतिदिन, मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी आपको कराई जाएगी, मेंस की फुल आपको प्रिपरेशन कराई जाएगी, इंटरव्यू की भी यहाँ पर प्रिपरेशन कराई जाएगी। तो गाइज ये missionsdm 2.0, इसके लिए डिस्काउंट आगे बढ़ा दिया गया। अब बात करूं मैं इससे कब से ये बैच स्टार्ट होगा, तो साथियों ये बैच 5 सितंबर से ही स्टार्ट होने जा रहा है। नेक्स्ट समर्पण बैच। अगर आर ओ ए आर ओ के लिए आप अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं, आर ओ ए आर ओ की तैयारी कर रहे हैं, तो फिर ये समर्पण बैच आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। ये बहुत बेहतरीन बैच है आप लोगों के लिए। यहाँ पर आप लोगों के लिए प्रीलिम्स और मेंस दोनों की ही तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी आप लोगों की। और इसके अलावा यहाँ पर प्रतिदिन लाइव क्लासेज होंगी आपकी, साप्ताहिक मूल्यांकन भी आपकी तैयारी का यहाँ पर किया जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में ये दोनों ही बैच होंगे, ठीक है। तो ये भी 5 सितंबर से ही शुरू हो रहा है और 77% का डिस्काउंट इस पर भी है और इसको अब आगे बढ़ा दिया गया है, ठीक है, 5 सितंबर तक। और कोड यही आपको कोड यूज करना है, आप लोगों के लिए 77% का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे इन नंबर्स पर कॉल करके भी पूछ सकते हैं गाइज। तो चलिए साथियों, अब हम आज का सेशन शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं रिलीवेंस ऑफ the day कि 2 सितंबर है जो है वो क्यों रिलीवेंस है हिस्ट्री में, क्या इसकी प्रासंगिकता है, क्या कुछ हुआ था हिस्ट्री में इस दिन 2 सितंबर के दिन। तो बात करते हैं। देखिए 1573 में साथियों अकबर ने एक बहुत ही निर्णायक लड़ाई जीती थी इस दिन। और कौन सी लड़ाई? अहमदाबाद के नज़दीक गुजरात की जो लड़ाई लड़ाई थी इन्होंने जीती थी और गुजरात को आ, मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया था।
क्लियर दोस्तों? इसके अलावा अठारह सौ अट्ठानवे में साथियों पहली बार मशीन गन का प्रयोग किया गया था लड़ाई में। आप लोग याद रखिएगा, मशीन गन का पहली बार प्रयोग अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ अट्ठानवे में 2 सितंबर के दिन ही किया गया था। नेक्स्ट 1946 में साथियों 2 सितंबर को ही भारत की अंतरिम सरकार का गठन हुआ था। किसकी चेयरमैनशिप में? जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू डिप्यूटी चेयरमैन थे इसके, एक तरह से हम कह सकते हैं प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू। तो आप लोगों को याद रखना है 1946 में 2 सितंबर को ही अंतरिम सरकार का गठन हुआ था जवाहरलाल नेहरू जी की डिप्यूटी चेयरमैनशिप में। नेक्स्ट है उन्नीस सौ उनहत्तर। साथियों उन्नीस सौ उनहत्तर को 2 सितंबर को ही न्यूयॉर्क, जो कि यूएसए में, यहाँ पर एटीएम, जिससे आजकल आप पैसे निकालते हैं ना, पहली बार एटीएम का प्रयोग किया गया था नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, नाइन में। तो आप लोग याद रखिएगा, अगर आपसे कोई पूछे कि एटीएम का सबसे पहले इंट्रोड्यूस कब किया गया था, वर्ल्ड में पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया एटीएम को उन्नीस सौ उनहत्तर में 2 सितंबर को ही। नेक्स्ट गाइस 1945 साथियों 2 सितंबर को वर्ल्ड वॉर टू बहुत जो 6 सालों के लंबे समय तक चलती रही, वर्ल्ड वॉर टू समाप्त घोषित कर दिया गया था। इसी दिन ऑफिशियली इसको एंड कर दिया गया था जब जापान ने अपनी हार स्वीकार कर ली गई थी। तो आप लोगों को याद रखना है 1945 में 2 सितंबर को ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर समाप्त हो गया था ऑफिशियली। नेक्स्ट 1958 साथियों 1958 में भारत में नेशनल डिफेंस एजुकेशन एक्ट को साइन किया गया था। और 1999 में 2 सितंबर के ही दिन साथियों जो हमारी इंडियन स्विमर हैं, जो ये हैं बुला चौधरी, ये पहले, ये जो है पहली एशियन वुमेन बन गई थी इंग्लिश चैनल को 2 बार पार करने वाली। तो क्लियर, ये बात करी साथियों हमने रिलीवेंस ऑफ द डे की, कि 2 सितंबर को क्या-क्या कुछ हुआ था हिस्ट्री में, और 2 सितंबर का जो दिन है, है ना, 2 सितंबर, ये क्यों रिलीवेंस है। तो ये सारी बातें हमने, आ, डिस्कस करी। अब चलिए आगे चलते हैं और अपना जो आज का जो हम सेशन की शुरुआत करते हैं, और सबसे पहले बात करते हैं डे की, क्योंकि जो दिवस होते हैं वो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यूपीपीसीएस चाहे और किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करें तो यहाँ पर डेज हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो साथियों आज 2 सितंबर को वर्ल्ड कोकोनट डे मनाया जाता है, ध्यान रखिए आप लोग, 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, क्यों मनाया जाता है साथियों? इसका उद्देश्य है कि जो ये क्रॉप है कोकोनट क्रॉप, इसके प्रति लोगों में इसकी जो अवेयरनेस है, इसकी अवेयरनेस को बढ़ावा दिया जा सके, है ना, इसकी क्रॉप की इंपॉर्टेंस को लेकर के। और ये जो दिन है कौन सा, 2 सितंबर वर्ल्ड कोकोनट डे, ये एशियन पैसिफिक कोकोनट कम्युनिटी यानी कि एपीसीसी की गठन की भी इस, इसी दिन इसकी भी स्मृति में ये मनाया जाता है। तो आप लोगों को याद रखना वर्ल्ड कोकोनट डे के बारे में 2 सितंबर को। नेक्स्ट, यहाँ पर आप लोग एक जो important ministry of external affair यानी कि विदेश मंत्रालय की साइट से मैंने ये कटिंग ली है, ये आर्टिकल, जिसमें कहा गया है कि जो हमारे न-, जो नागेश सिंह हैं, श्री नागेश सिंह, आईएफएस ऑफिसर हैं 1995 बैच के। इनको साथियों थाईलैंड में भारत के अगले एम्बेसडर नियुक्त किया गया। आप लोगों को याद रखना, भारत के अगले राजदूत थाईलैंड में किसे नियुक्त किया गया है? नागेश सिंह को। यहाँ पर आप देख सकते हैं श्री नागेश सिंह आईएफएस ऑफिसर हैं 1995 बैच के। प्रेजेंटली अभी जो फिलहाल ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर यानी कि विदेश मंत्रालय में जॉइंट सेक्रेटरी के तौर पर कार्यरत हैं और अब इनको अपॉइंट कर दिया गया है थाईलैंड के, थाईलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में। क्लियर? और चलते हैं आगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हैं श्री, अ, कौन? नागेश सिंह, है ना, श्री नागेश सिंह, ये इनकी पिक्चर है। थाईलैंड की बात करें मैं साथियों, थाईलैंड का मैप यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये थाईलैंड है और इसकी जो बाउंड्री है गाइज वो यहाँ पर कंबोडिया से लगती है, इधर लाओस से लगती है, यहाँ पर इसकी बाउंड्री म्यांमार से लगती है। ये आप जो लाइट ग्रीन कलर का देख रहे हैं ना, ये सारा, ये, ये वाला जो है ये पूरा है थाईलैंड, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा थाईलैंड यहाँ पर है। इसके अलावा इसकी कैपिटल की बात करें तो बैंकॉक इसकी कैपिटल है यहाँ पर। ये अंडमान सी है और यहाँ पर मलेशिया, ये इंडोनेशिया, इधर वियतनाम। आप मुझे इस, अ, जो हमारे ये जो दक्षिण पूर्व के देश हैं इनमें आप लोग मुझे ये बताइए कि इनमें एकमात्र लैंडलॉक कंट्री है वो कौन सी कंट्री, यानी कि लैंडलॉक देश कौन सा है। यहाँ पर आप लोग जल्दी से आंसर करेंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग आंसर करिए कि दक्षिण पूर्वी देशों में, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में लैंडलॉक कंट्री कौन सा है। तो चलिए मैं बता देता हूं आप लोगों के लिए। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं लाओस, ये, ये एक लैंडलॉक कंट्री है साथियों। लैंडलॉक कंट्री कैसी कंट्रीज होती हैं? लैंडलॉक कंट्री ऐसी कंट्रीज होती हैं साथियों जिनकी बाउंड्री किसी भी समुद्र या महासागर से नहीं लगती है। तो आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा ये लाओस यहाँ पर दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में लैंडलॉक कंट्री है। आगे चलते हैं, अगला हमारा जो सवाल है गाइज वो है, ये इसी से रिलेटेड सवाल है, थाईलैंड में भारत के अगले राजदूत किसे नियुक्त किया गया? तो इसका हमने देख लिया है, नागेश सिंह को नियुक्त किया गया है। इसका राइट आंसर सी है। अब साथियों ये तो होगी, हमने दिवस के बारे में बात कर ली, हमने अपॉइंटमेंट्स के बारे में बात कर ली है ना, रिलेवेंस ऑफ द डे के बारे में बात कर ली। अब बात करते हैं साइंस एंड टेक से रिलेटेड जो हमारा अगला सवाल है। क्या सवाल है? सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। सवाल ये है कि किस प्रकार के कैंसर के खिलाफ भारत का पहला टीका क्वाड्रीवेलेंट, क्वाड्रीवेलेंट टीका लॉन्च किया गया है। ये पहला टीका है साथियों, किसके खिलाफ, कौन से रोग के या कैंसर के खिलाफ? तो गाइज राइट आंसर है बी, सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ डीजीसीआई ने साथियों अब मंजूरी दे दी है। इसको किसने बनाया है इसके, इस, अ, क्वाड्रीवेलेंट इस टीके को? तो साथियों इसको जो बनाया है वो serum institute of India, serum institute of India के द्वारा बनाया गया है। और ये सीरम इंस्टीट्यूट यानी कि एसआईआई कहाँ पर है? ये पुणे में। ये सारी बातें आप लोग याद रखिएगा। अब इस टीके को मंजूरी दे गई, दे दी गई है। डायरेक्टर जनरल, ये जो हमारे ड्रग्स कंट्रोलर ऑफ इंडिया हैं, इनके द्वारा मंजूरी दे दी गई है। ये भारत का पहला टीका है सर्वाइकल कैंसर के लिए। क्या नाम है इसका? इसका नाम है साथियों क्वाड्रीवेलेंट। क्लियर? इंडियाज, यहाँ पर आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, India's first vaccine quadrivalent was launched against which type of cancer? Cervical cancer. Right answer B.
इसके बारे में कुछ और चीज़ यहाँ पर आप ये देख सकते हैं आप लोग, ये जो न्यूज़पेपर का आर्टिकल है, सर्वाइकल कैंसर पर भारी पड़ेगा देश का पहला स्वदेशी टीका है। ये पूरी तरह से स्वदेशी है, अपने देश में ही विकसित किया गया है और क्वाड्रीवेलेंट, ठीक है। अब इसको लागू कर दिया गया है, पिछले महीने इसको मंजूरी दे दी गई थी, अब इसको उतार दिया गया बाजार में, ध्यान रखिएगा आप लोग। भारत ने सर्वाइकल कैंसर को तोड़ ढूंढ लिया है। देश में इस कैंसर को लेकर पहली स्वदेशी वैक्सीन क्वाड्रीवेलेंट को गुरुवार को जारी कर दिया गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 सितंबर का ये आर्टिकल है, क्लियर, यानी कल ही का है, शाम को 5 बजे का। तो ध्यान रखना है आप लोगों को, सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ वैक्सीन विकसित कर ली गई है देश में, और नाम, इसका नाम याद रखना है। इसका जो पूरे नाम की बात करूं साथियों तो इसको सर, इस वैक्सीन का पूरा नाम है quadrivalent human papilloma virus vaccine, यानी कि क्यू एच पी वी। ये जो एच पी वी होता है ना, ये यौन रोगों से ये फैलता है ये, और इसको किसने विकसित किया है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा इसको विकसित किया गया है। सीरम इंस्टीट्यूट की मदद करी है एक दूसरी डिपार्टमेंट ने, इसका नाम है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है। जो हमारा बायोटेक्नोलॉजी विभाग है उसके द्वारा इसकी मदद की है, और सीरम इंस्टीट्यूट एस आई आई और डी बी टी के द्वारा मिलकर के इसको विकसित किया गया है। ए, और 1 सितंबर 2022 को अब इसको बाजार में उतार दिया गया पहली बार। इसे किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? जो हमारे केंद्रीय राज्य मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार जितेंद्र सिंह, है ना, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री, इन्होंने इनके द्वारा, जितेंद्र सिंह के द्वारा इसको लॉन्च किया जाएगा, यानी कि कर दिया गया है अब। तो ये सारी बातें, इन्फॉर्मेशन हमने इसके बारे में डिस्कस करी। यहाँ पर आप लोग इंग्लिश के जो हमारे साथी हैं, जो इंग्लिश लैंग्वेज में, इंग्लिश मीडियम में तैयारी कर रहे हैं, वो यहाँ पर आप लोग इसको पढ़ सकते हैं। और आगे चलते हैं, कुछ और चीज़ों को इसके बारे में डिस्कस करें तो देखिए, ये जो एच पी वी है, जो हमने बात करी ना अभी, क्यू एच पी वी, क्या फुल फॉर्म है इसकी? Quadrivalent human papilloma virus vaccine, है ना, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस वैक्सीन यानी एच पी वी। ये जो एच पी वी है साथियों, ये यौन संबंधों के कारण संचारित होता है। ये सबसे सामान्य संक्रमण है यौन संबंधों के कारण, ठीक है ना, सेक्सुअल रिलेशंस की वजह से सबसे ये कॉमन, ये जो ट्रांसमिट होता है, ध्यान रखिए कॉमन इन्फेक्शन है ये। और क्वाड्रीवेलेंट टीके की बात करें तो इसको विकसित किया गया है चार अलग-अलग वायरसों को मिला करके, और फिर उसको टेस्टिंग वगैरह किया गया और उन सबसे ये टीका व्यक्ति, विकसित किया गया। नाम से ही पता लग रहा है क्वाड्रीवेलेंट, यानी कि चार अलग-अलग प्रकार के वायरस, या आप हम कह सकते हैं जो एंटीजन, उनके खिलाफ प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को उत्प्रेरित कार्य करता है, यानी कि चार अलग-अलग वायरस को से ये तैयार किया गया है ये वैक्सीन। तो ये सारी बातें आप लोग यहाँ पर याद रखनी है। आगे चलते हैं और हमारा अगला जो सवाल है साथियों वो है साइंस एंड टेक से रिलेटेड है ये भी। ये है साइबर सुरक्षा अभ्यास सिनर्जी। ध्यान रखना आप लोगों को, नाम याद रखना सिनर्जी। साइबर सुरक्षा अभ्यास सिनर्जी का सफलतापूर्वक संचालन किसके द्वारा किया गया है? यहाँ पर आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, who has successfully conducted the cyber security exercise Synergy recently. तो देखिए जो हमारी सर्ट इन है ना, सर्ट इन की फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर, जो इसका राइट आंसर साथियों ए है। सर्ट इन की फुल फॉर्म है computer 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 emergency computer emergency response team, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम इसकी फुल फॉर्म है और ये इंडिया की एक बॉडी है। इसका काम क्या है? इसका काम है साथियों एक सेफ साइबर सिक्योर, हमारे जो साइबर स्पेस है उसको सेफ बनाना। साइबर सिक्योरिटी से संबंधित जो चैलेंजेस हैं जैसे कि फिशिंग वगैरह है ना, साइबर अटैक, इन सबको रोकना, इन सब का डेटा कलेक्ट करना, एनालिसिस करना इन सब चीज़ों पर और इन सब पर लगाम लगाना, ये इसका उद्देश्य है सर्ट इन का। मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आती है। तो इसके द्वारा ही साइबर सुरक्षा अभ्यास सिनर्जी को सफलतापूर्वक संचालन किया तेरह देशों के लिए। यहाँ पर आप ये आर्टिकल भी देख सकते हैं, CERT In conducts exercise synergy for thirteen countries in collaboration with C S A Singapore, यानी कि सिंगापुर की जो साइबर सिक्योरिटी एजेंसी है उसके साथ मिलकर के इन्होंने ये एक्सरसाइज सिनर्जी को कंडक्ट किया है। क्यों किया है? ताकि साइबर सिक्योरिटी से संबंधित जो मुद्दे हैं उन पर ये सब चीज़ों को, साइबर सिक्योर स्पेस को सिक्योर बनाया जा सके, ठीक है। और ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। इसके बारे में कुछ और चीज़ें बात करें हम तो देखिए जो कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है सर्ट इन, इसने सक्सेसफुली डिजाइन किया है और कंडक्ट किया है साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज सिनर्जी। कितने देशों के लिए? तेरह कंट्रीज के लिए। और किसका हिस्सा है ये? इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव, ये इसका हिस्सा आप लोग याद रखिएगा। किसके साथ मिलकर के? सिंगापुर की जो एजेंसी है साइबर सिक्योरिटी एजेंसी, इसके साथ मिलकर के ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। इसका बात करें तो देखिए जो रियल लाइफ में जो साइबर इंसिडेंट्स होती हैं, जैसे मान लीजिए किसी के कंप्यूटर पर अटैक हो गया, किसी का चैनल हैक कर लिया गया, कोई किसी का और भी चीज़ें हैं उनको हैक कर लिया जाता है, कई बार साइट्स हैक कर ली जाती हैं, तो रियल लाइफ में जो साइबर इंसिडेंट्स होती हैं उनके आधार पर ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है कि रियल लाइफ में जो कुछ सिनेरियो बनता है साइबर इंसिडेंट्स का, उसके आधार पर एक डोमेस्टिक लेवल पर और वो सब चीज़ें फिर जो है किस तरह से ग्लोबल लेवल पर फैलती हैं, ग्लोबल लेवल यानी कि विश्व स्तर पर संकट उत्पन्न होता है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। आप लोगों को याद रखना है, है ना। ये सारी बातें हमने यहाँ पर डिस्कस कर ली हैं। इसके ऑब्जेक्टिव्स की बात करें, क्या उद्देश्य है इसका? इसका उद्देश्य है साथियों देखिए जो कि रैंसमवेयर या फिर हम कहते हैं साइबर एक्सटोर्शन अटैक्स हैं, उनके अगेंस्ट असेस करना, आकलन करना, साझा और ये सब सुधार करना कि कैसे इन सब चीज़ों को सुधार किया जा सकता है, इन सभी प्रैक्टिसेस को यहाँ पर अपनाना, ये इसका उद्देश्य था, है ना। कि जो रैंसमवेयर और साइबर हमलों के जो जबरन वसूली के खिलाफ, क्योंकि देखो ये रैंसमवेयर होता क्या है, देखिए रैंसमवेयर एक मालवेयर होता है साथियों, ये मालवेयर होता है और किसी के कंप्यूटर पर अटैक किया जाता है इसके माध्यम से, और फिर उस कंप्यूटर की एक्सेस यूजर से छुड़ा करके इसका जो रैंसमवेयर का जो हैंडल करना है ना उसके पास पहुंच जाती है। अब आप कहेंगे इससे क्या फ़ायदा होगा उसको? उसको फ़ायदा होगा क्योंकि पूरी कंप्यूटर की एक्सेस उसी के पास रहेगी जब तक वो डिमांड करेगा आपसे पैसों की, मनी की। हालांकि ये बिटकॉइन में पैसे लेते हैं ज़्यादातर, है ना, डिजिटल करेंसी में, तो ये आपसे डिमांड करेंगे कि हमको इतने बिटकॉइन दीजिए आप लोग, और इतनी इतने डॉलर दीजिए, या बिटकॉइन में ही डिमांड करते हैं ये, कहते हैं कि हमको इतने बिटकॉइन दीजिए तब हम आप लोगों की एक्सेस आपके कंप्यूटर पे देंगे। तो ये अटैक होता है एक तरह से, एक तरह से आप आपके कंप्यूटर से आपकी पहुंच से बाहर हो जाता है आपका कंप्यूटर, है ना, पूरी एक्सेस इस हैकर के पास में चली जाती है, आपके लैपटॉप, कंप्यूटर, जो भी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये इसका उद्देश्य है, ये रैंसमवेयर है और इन सब चीज़ों पर लगाम लगाना ही इसका उद्देश्य है। ये जो एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है सिनर्जी, आप लोगों को याद रखना है, सर्ट इनके द्वारा कंडक्ट करी गई है। थीम क्या है इसकी? थीम है साथियों building network resiliency to counter ransomware attack. ये आप लोग याद रखना है थीम को, building network resiliency to counter ransomware attack, यानी कि रैंसमवेयर अटैक को काउंटर करने के लिए एक ऐसा रिजिलियंट नेटवर्क बिल्ड करना। क्लियर सारी बातें? चलिए आगे चलते हैं। सर्ट इन के बारे में हमने डिस्कस कर ही लिया है, वैसे और बता दूं मैं आपको, इंडिया की एक ये जो कह सकते हैं हम एजेंसी है ये, इसका फुल फॉर्म है कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम, जो कि साइबर सिक्योर, साइबर स्पेस से संबंधित काम करती है। साइबर स्पेस को सेफ बनाने के लिए और साइबर सिक्योरिटी से संबंधित जो भी थ्रेट्स हैं जैसे कि हैकिंग, फिशिंग, इन सभी से डील करती है और इन सभी के लिए, इन सभी की रोकथाम के लिए एक नोडल एजेंसी है। कौन सी मंत्रालय के अंतर्गत आती है? ये आती है साथियों ministry of electronics and information technology ministry के अंतर्गत आती है ये ऑर्गेनाइजेशन। इसका उद्देश्य है जो हमारा साइबर स्पेस है, इंडियन साइबर स्पेस, उसको सिक्योर करना, ये इसका उद्देश्य है, उसको एकदम सेफ बनाना, ये इसका उद्देश्य है सर्ट इन का। आप लोगों को याद रखना, ये सारी बातें हमने डिस्कस करी यहाँ पर। चलते हैं आगे। अब हम बात करते हैं साथियों इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में। इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित जो टॉपिक्स है वो सवाल है। सवाल साथियों ये है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जैव विविधता संरक्षण पर किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन के लिए प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो देखिए गाइज, इसका जो राइट आंसर है वो है नेपाल। नेपाल के साथ साथियों वन, क्योंकि हमारी बाउंड्री एक लंबी बाउंड्री शेयर करता है भारत नेपाल के साथ में, इसका मैप भी हम लोग देखेंगे। तो नेपाल से संबंधित जो वन है, वन्य जीव, ये और मेनली कहने का मतलब है कि जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन के लिए ये जो समझौता ज्ञापन होगा उस प्रस्ताव को अब मंजूरी दे दी है केंद्र के द्वारा। अब इस समझौता ज्ञापन पर दोनों सरकारों के द्वारा हस्ताक्षर कर दिए जाएंगे और फिर ये बाध्य हो जाएंगे इस चीज़ को मानने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आर्टिकल है कि नेपाल के साथ जैव विविधता संरक्षण समझौते को केंद्र ने दी मंजूरी, जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में बढ़ेगा सहयोग, है ना। केंद्रीय वन एवं पर्यावरण जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि इस समझौता ज्ञापन से भारत और नेपाल के बीच गलियारों की बहाली, इंटरलिंकिंग क्षेत्र और ज्ञान तथा सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करने में मदद मिलेगी, है ना। इसके बारे में और कुछ चीज़ें जानें तो देखिए, इसका जो हस्ताक्षर करने के लिए जो पर्यावरण मंत्रालय का एक प्रस्ताव था, उस प्रस्ताव को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मीटिंग में ये मंजूरी दे दी है। इसका उद्देश्य है जैव विविधता का संरक्षण करना भारत और नेपाल के बीच में।
ये जो ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो साइन होगा, इसमें साथियों भारत और नेपाल के बीच में वन, वन्य जीवन, पर्यावरण, जैव विविधता संरक्षण और जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए ये एमओयू साइन किया जाएगा। क्लियर सारी बातें? क्या क्या होगा इसमें? इसमें देख जो देखो जो गलियारे हैं, है ना, एक देश से जो भारत और नेपाल के बीच में जो गलियारे हैं, गलियारे मतलब कॉरिडोर, जहाँ पर मान लो हाथियों का गलियारा है, हाथी वहाँ पर जैसे ये एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए गलियारे होते हैं ना इनके लिए, तो ये गलियारे शेरों के लिए, टाइगर्स के लिए गलियारे होते हैं जहाँ पर ये एक जगह से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक विजिट करते हैं, है ना। तो इन गलियारों और इंटरलिंकिंग क्षेत्रों की दोबारा से बहाली करना ताकि कोई बंद हो गया या कोई दिक्कत है यहाँ पर। इसके अलावा इन सब से संबंधित नॉलेज और सर्वोत्तम व्यवसायों को साझा करना कि किस तरह से इनको अच्छे से विकसित किया जा सके, तो ये इसका उद्देश्य है। ये आप बातें हमने यहाँ पर डिस्कस करी, आप लोग इन सब चीज़ों को याद रखिएगा। ये इंग्लिश में यहाँ पर दे दिया, आप पढ़ लीजिएगा। और ये मैप है साथियों नेपाल का। नेपाल जो एक लंबी बाउंड्री शेयर करता है भारत के साथ में, तीन ओर से ये भारत से घिरा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तराखंड से, यहाँ से, यहाँ से ये यूपी और बिहार से, इधर आप देख सकते हैं पश्चिम बंगाल से इसकी बाउंड्री लगती है, सिक्किम से, है ना। तो आप देख सकते हैं तीनों साइडों से भारत से घिरा हुआ नेपाल। तो इसलिए चूंकि दो, दोनों देशों के बीच में यहाँ पर हिमालयन रीजन है ये, तो ऑब्वियसली जैव विविधता दोनों देशों के बीच में फैली हुई है। तो इसी चीज़ को संरक्षित करने के लिए ये भारत और नेपाल के बीच में एमओयू के लिए ये प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है भारत सरकार के द्वारा। क्लियर? यहाँ पर इसकी बाउंड्री इधर चाइना से लगती है, तिब्बत से, और यहाँ बाउंड्री लगती है भारत से। तो चलिए अब ये सारी बातें हमने इस चीज़ के बारे में डिस्कस करी। अब आगे चलते हैं। अगला हमारा सवाल, ये भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित है, नहीं इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित है ना। हम इंटरनेशनल रिलेशंस वाले सेगमेंट को ही डिस्कस कर रहे हैं ना। तो देखिए हाल ही में कहाँ पर होम्योपैथी के गौरव के लिए, ध्यान रखिएगा इस शिखर सम्मेलन का बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहली बात तो ये पहला एडिशन है इसका, और दूसरी बात इंटरनेशनल लेवल पर भारत भी इसमें गया है हिस्सा लेने, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। कहाँ पर होम्योपैथी के गौरव के लिए विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का पहला संस्करण आयोजित किया गया है? आपको बताना कहाँ पर यह आयोजित किया गया। नाम याद रखना सम्मेलन का, होम्योपैथी के गौरव के लिए विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन। आपको ज़्यादा चीज़ें याद नहीं रहीं तो आप लोग इस तरह से भी इसको याद रख लेना कि होम्योपैथी के लिए जो विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन है ये कहाँ पर हुआ है। तो गाइज इसकी इंग्लिश में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, where was the first edition of world health summit for the pride of homeopathy held recently, कहाँ पर हुआ है? तो गाइज ये जो है दुबई में है ना, दुबई में हुआ। आप लोगों को याद रखना। राइट आंसर डी। दुबई कहाँ पर है गाइज? दुबई की बात करें हम तो ये यूएई की एक शहर है जो कि दुबई को दुनिया की सबसे रिचेस्ट सिटीज़ के रूप में गिना जाता है। और इस जो सम्मेलन हुआ इसमें क्या इसका उद्देश्य है? इसके उद्देश्य साथियों ये है कि जो होम्योपैथी है ना, होम्योपैथी जो कि एक प्रैक्टिस है, ठीक है, इस होम्योपैथी से संबंधित जो प्रैक्टिसेस वगैरह, ड्रग्स वगैरह, दवाई वगैरह, इन सब के बारे में यहाँ पर जो विचार विमर्श करना इसका उद्देश्य है।
ये यहाँ पर इसका आर्टिकल देख सकते हैं आप लोग, first homeopathy international health summit held in Dubai, है ना। तो ये चीज़ें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बारे में कुछ और चीज़ें डिस्कस करें तो दुबई में ये आयोजन हुआ है, पहला संस्करण है होम्योपैथी स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का। इसका उद्देश्य क्या है, जैसा मैंने अभी बताया, चिकित्सा होम्योपैथी से रिलेटेड होम्योपैथी चिकित्सा, दवा और अभ्यासों की जो होम्योपैथिक प्रणाली है उसको बढ़ावा देना, है ना, क्योंकि ये सेफ होती है। देखिए एलोपैथिक की तुलना में ये बहुत ज़्यादा सेफ होती है होम्योपैथिक। इस सम्मेलन की थीम क्या है? इस सम्मेलन की थीम है साथियों diseases caused by climate change and global warming. और इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया है? दुबई में। इसका आयोजन साथियों बर्नेट होम्योपैथी प्राइवेट लिमिटेड, ध्यान रखना है आप लोगों को, बर्नेट होम्योपैथी प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसका आयोजन किया गया है। और इसके अलावा अश्विनी कुमार चौबे जो कि हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने इसमें भाग लिया और इसको संबोधित किया था, एड्रेस किया था। तो ये चीज़ें, सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखना, सारी बातें यहाँ पर हमने डिस्कस करी इस पूरे टॉपिक के बारे में। ये आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं। The first edition of world health summit for the pride of homeopathy was held in Dubai. Dubai कहाँ पर है? यूएई में। अगर इसके मैप की बात करूँ साथियों तो देखिए ये इसका मैप है, ये है यूएई। यूएई की फुल फॉर्म है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, यानी कि अलग अलग एमिरेट्स से मिलकर के बना हुआ है एक यूनाइटेड देश। जैसे एमिरेट्स का मतलब यहाँ पर आप ऐसे ही समझ सकते हैं जैसे कि भारत में राज्य है ना, 28 राज्य, वैसे ही यहाँ पर इनको एमिरेट्स कहा जाता है। तो इसका जो दुबई है वो भी एक एमिरेट्स है, है ना, शारजाह, दुबई, ये सभी इसके एमिरेट्स हैं, तो आप लोग याद रखना है। इसकी कैपिटल की बात करूँ गाइस मैं, तो इसकी जो कैपिटल है वो है अबू धाबी। अबू धाबी इसकी कैपिटल है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है दुबई, कहाँ पर? यहाँ पर ये दुबई है, है ना। और इधर सऊदी अरबिया है, यहाँ पर कतर, ये पर्शियन गल्फ है, ये ओमान है, और ये ओमान है तो यहाँ पर कौन सी खाड़ी है? ओमान की खाड़ी। और इधर ईरान है, और ईरान और ओमान के बीच में, या हम कह सकते हैं कि पर्शियन गल्फ और ओमान की खाड़ी के बीच में कौन सी जलसंधि है? तो गाइज ये है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, यानी कि हॉर्मुज जलसंधि है यहाँ पर। रब अल खाली, ये मरुस्थल कहाँ पर है? तो ध्यान रखना आप लोगों को, रब अल खली जो मरुस्थल है, ये जो डिजर्ट है, ये सऊदी अरबिया में है। तो ये सारी बातें हमने मैपिंग से रिलेटेड बात करी है ना, यूएई के बारे में। अब आगे चलते हैं। तो ये हो गया हमारा किससे रिलेटेड, इंटरनेशनल रिलेशन से सेगमेंट वाला हमारे जो टॉपिक है वो हो गई। अ, दो सवाल थे निकले थे आज के, तो दो सवाल हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब बात करते हैं बुक्स एंड ऑथर, क्योंकि बुक्स एंड ऑथर भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि पीसीएस में और बाकी के पीसीएस में भी बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि पीसीएस में हमेशा बुक्स ऑथर पूछे जाते हैं, है ना। तो बुक्स के बारे में दो बुक्स हैं, लेकिन सवाल मैंने एक बनाया है। सवाल ये है साथियों की चर्चा में रही in free fall my experiments with living, ये एक पुस्तक का नाम है, नाम याद रखना आप लोगों को पुस्तक का, in in free fall my experiments with living, इस बुक का आप लोगों को नाम याद रखना है, मैं बार बार कह रहा हूं। ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है, बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों।
देखिए यहाँ पर जो आंसर है वो है मल्लिका साराभाई। ये जो मल्लिका साराभाई है ना, आप लोगों ने विक्रम साराभाई का नाम सुना होगा, अंतरिक्ष यानी कि स्पेस में एक बहुत बड़े नाम है विक्रम साराभाई, बहुत बड़े वैज्ञानिक रहे हैं। और मृणालिनी साराभाई का नाम भी आप लोगों ने सुना होगा, नृत्यांगना है, शास्त्रीय नृत्यांगना है, है ना। तो इन दोनों की बेटी है ये मल्लिका साराभाई। तो राइट आंसर बी, ठीक है, इसका राइट आंसर बी है। तो आप लोगों को याद रखना है in free fall my experiments with living किसकी पुस्तक है? मल्लिका साराभाई ने इसको लिखा है और ये प्रशंसित शास्त्रीय नृत्यांगना है, कार्यकर्ता है मल्लिका साराभाई। इनकी संस्मरण पुस्तिका है जिसका शीर्षक है in free fall my experiments with living, ठीक है। इनके जो, इन्होंने जो भी कुछ एक्सपेरिमेंट किया लाइफ में, उन सभी को यहाँ पर इन्होंने बताया है। अपने असाधारण लेकिन निजी जीवन के बारे में इन्होंने लिखा है। और इसको प्रकाशित किसने किया है? इस पुस्तक को पब्लिश किया साथियों स्पीकिंग टाइगर के द्वारा। स्पीकिंग टाइगर के द्वारा इस पुस्तक को पब्लिश किया गया है। और जैसा मैंने अभी बताया, ये जो मल्लिका हैं ये मृणालिनी साराभाई और अंतरिक्ष वैज्ञानिक विक्रम साराभाई की बेटी हैं। और जो मल्लिका साराभाई हैं साथियों, ये भी अपने आप में भरतनाट्यम की बड़ी अच्छी नृत्यांगना है, डांसर है। भरतनाट्यम जो कि हमारा शास्त्रीय नृत्य है। कितने शास्त्रीय नृत्य हैं हमारे? टोटल आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। और क्लासिकल लैंग्वेज कितनी है? छह क्लासिकल लैंग्वेज है। कौन कौन सी? ये है साथियों तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, इसके अलावा संस्कृत कितनी होगी? पांच, और ओडिया। तो इनको आप लोग याद रखिएगा, ये छह लैंग्वेजेस हैं हमारी जो क्लासिकल लैंग्वेज हैं। कौन कौन सी? तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और ओडिया और संस्कृत। और लेटेस्ट अगर मैं क्लासिकल लैंग्वेज की बात करूं तो वो है ओडिया। दो हज़ार चौदह में इसको क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया था। तो ये सारी बातें हमने इस पुस्तक के बारे में बात करी, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली, ये इंग्लिश में है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये, ये पुस्तक है, ये वाली इन फ्री फॉल और माई एक्सपेरिमेंट विद लिविंग, ये पुस्तक है। किसने लिखा है? यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्लिका साराभाई, ये मल्लिका साराभाई हैं यहाँ पर, है ना। एक तो पुस्तक ये हो गई, और दूसरी किताब वो भी इंपॉर्टेंट है गाइज, इसका नाम है Indian banking in retrospective 75 years of independence. तो आप लोग याद रखिएगा इस पुस्तक का नाम भी क्या है, इस पुस्तक का नाम Indian banking retrospect 75 year of independence. ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है साथियों? ये पुस्तक लिखी गई है डॉक्टर आशुतोष, डॉक्टर आशुतोष राराविकार के द्वारा। डॉक्टर आशुतोष राराविकार के द्वारा इस किताब को लिखा गया है। आप लोगों को याद रखना है दोनों किताबों का नाम। जो पहली किताब जो हमने डिस्कस करी पूरे कॉम्प्रिहेंसिवली वो है in free fall my experiment with living, ये मृणा, सॉरी मल्लिका साराभाई की किताब है। और जबकि जो दूसरी किताब है Indian banking in retrospective 75 years of independence, ये जो किताब है साथियों ये है डॉक्टर आशुतोष राराविकार की पुस्तक है। इस पुस्तक का नाम भी आप लोगों को याद रखना है। आगे चलते हैं और अब हम अगले सेगमेंट की ओर चलते हैं, और अगला हमारा सेगमेंट है वो है गाइज रैंक्स एंड रिपोर्ट्स। अब हम बात करेंगे रैंक्स और रिपोर्ट्स के बारे में। जो एक रिपोर्ट है एनसीआरबी की, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की, इस नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा ये रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई है और इसमें इन्होंने बताया है कि दुपहिया वाहनों से सड़क हादसों में सर्वाधिक मौत किस राज्य में हुई है। एनसीआरबी जैसा कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये जो है साथियों डेटा कलेक्ट करती है कि कहाँ पर क्राइम्स वगैरह हुए हैं, कहाँ पर हादसे, है ना, और ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आती है। आप लोगों को याद रखना है इस नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के बारे में, ठीक है। क्रिम-, क्राइम से संबंधित ये डेटा इकट्ठा करती है और रिपोर्ट पेश करती है ताकि इन सब चीज़ों पर विचार विमर्श किया जा सके, इन सब चीज़ों को एनालाइज किया जा सके और कम इन सब चीज़ों को सुधारा जा सके। तो हाल ही में जो इसकी रिपोर्ट आई है इसमें इन्होंने बताया है कि दुपहिया वाहनों से साथियों सड़क हादसों में सर्वाधिक मौत जो हुई है वो तमिलनाडु में हुई है। तमिलनाडु में सर्वाधिक मौत हुई है गाइस, और उसके बाद में आता है उत्तर प्रदेश का नंबर। क्लियर? तो इसका राइट आंसर है ए। ए इसका राइट आंसर है। दोपहिया वाहन, जो दोपहिया वाहन होते हैं ना, बाइक्स, मोटरसाइकिल, स्कूटर, ये सब स्कूटी वगैरह, इन सबसे जो सड़क हादसों में सर्वाधिक मौत किस राज्य में हुई है? तमिलनाडु में। यहां पर आप लोग ये देख सकते हैं, एनसीआरबी रिपोर्ट, भारत में चौंकाने वाले हैं रोड एक्सीडेंट में जान गंवाने वाले लोगों के आंकड़े, एनसीआरबी की ताजा रिपोर्ट से हुआ खुलासा, है ना। इसके बारे में डिस्कस करें तो देखिए वर्ष 2021 के दौरान कितने सड़क हादसे हुए हैं दो पहिया वाहनों ने, तो दो पहिया, दो पहिया वाहनों के कारण जो 70,000 लोगों की जान चली गई 2021 में, ये एनसीआरबी की डेटा की, ये एनसीआरबी की रिपोर्ट कहती है। और इसके मुताबिक साथियों सड़क हादसों में 1,55,622 लोगों की जान चली गई थी, है ना, दो पहिया वाहनों से, जबकि ये टोटल दो पहिया वाहनों से 70,000 लोगों की जान गई है। जबकि ओवरऑल हादसे, अब सड़क हादसे केवल दो पहिया वाहनों से तो होंगे नहीं, चार पहिया वाहन भी होंगे, उससे ज़्यादा भी होंगे, है ना, तो कार वगैरह होंगी। तो ओवरऑल जो डेथ हुई है, यानी कि सभी टोटल मिला के सड़क हादसों में वो हुई है 1,55,622, जबकि उसमें से 70,000 लोगों की जान गई है दोपहिया वाहनों से। समझ में आया? अब देखो रिपोर्ट में ये कहा गया है कि जो दोपहिया वाहन है उनसे सबसे ज़्यादा जो जानलेवा सड़क दुर्घटनाएं हुई हैं, ठीक है ना, वो कहाँ पर हुई हैं? सबसे ज़्यादा पहली बात तो जानलेवा दुर्घटना वो दोपहिया वाहनों से हुई है, है ना, और ये 44.5% योगदान दिया गया है इनमें। यहाँ पर आप लोग ये इंग्लिश का देख सकते हैं और ये यहाँ पर और रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि दोपहिया वाहनों से सबसे अधिक हादसे तमिलनाडु में हुए हैं, ठीक है, और दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में 7,429 लोगों की मौत हुई है और इनके अलावा जो इनकी टोटल जो डेथ हुई है उसमें इनकी हिस्सेदारी है तमिलनाडु की 11.9% और उत्तर प्रदेश की 10.3% हिस्सेदारी। तो आप लोगों को याद रखना है, एनसीआरबी की रिपोर्ट आई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो टॉपिक मैंने इसलिए शामिल किया है साथियों ताकि आप लोग इसको मेंस में ये डेटा को आप लोग शामिल कर सकें, क्योंकि जब आप मान लीजिए मेंस में सवाल इस तरह का बनता है तो आप लोग यहाँ से बता सकते हैं, ठीक है ना, कि दोपहिया वाहनों से इतनी ज़्यादा डेथ हो रही है, एनसीआरबी की रिपोर्ट का कोट कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की जो रिपोर्ट का अगर कोट करते हैं तो 1 से 2 नंबर आप लोगों के बढ़ जाते हैं जो बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं।
पीसीएस में, यूपीएससी में, इन सब चीज़ों में, ठीक है। अब चलिए अब बात कर लेते हैं हम गाइज स्टेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। तो हमने ये अब जो बात करी ये रिपोर्ट्स एंड, अ, इंडेक्स के बारे में बात करी, रिपोर्ट्स के बारे में एक सवाल था, एक टॉपिक था। अब स्टेट से रिलेटेड, राज्यों से रिलेटेड जो currentaffair है उससे रिलेटेड बात कर लेते हैं। पहला जो सवाल है साथियों वो है हमारा कि हाल ही में छात्रों के लिए, है ना, क्या है, हाल ही में छात्रों के लिए पहला वर्चुअल स्कूल, तो ध्यान रखना है वर्चुअल स्कूल लॉन्च कर दिया गया है। आपसे पूछा कि किस राज्य या केंद्र सरकार, केंद्र शासित प्रदेश ने इसको लॉन्च किया है। तो देखिए जो साथियों पहला वर्चुअल स्कूल है भारत का वो दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया है। दिल्ली मॉडल पर इसको बनाया जाएगा। वर्चुअल स्कूल है यहाँ पर। जिस तरह से आप अभी ऑनलाइन ये क्लास देख रहे हैं ना, जो मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, है ना, तो इसी तरह से यहाँ पर सारी क्लासेज ऑनलाइन होंगी, मटेरियल भी ऑनलाइन प्रदान किया जाएगा, सारी चीज़ें ही यहाँ पर ऑनलाइन प्रदान किया जाएगा। वर्चुअल स्कूल होगा ये एक तरह से। और दिल्ली ने ये भारत का पहला वर्चुअल स्कूल है, आप लोगों को याद रखना है। दिल्ली सरकार ने इसको किया, लॉन्च किया है। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं आर्टिकल, भारत का पहला वर्चुअल, वर्चुअल स्कूल हुआ लॉन्च, सीएम केजरीवाल ने शिक्षा के क्षेत्र में इसे मील का पत्थर बताया है। ठीक है, दिल्ली का दिल्ली मॉडल वर्चुअल स्कूल का शुभारंभ किया गया है, Delhi model virtual school DMVS। ठीक है, तो इसके बारे में बात करें तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इसको हाल ही में पहला वर्चुअल स्कूल शुरू कर दिया गया, देश का पहला, आप लोगों को याद रखना। और देखो ये देश का पहला तो है, अब इसमें ये नहीं है कि केवल और केवल दिल्ली के ही छात्र इसमें प्रवेश ले सकते हैं, इसमें पूरे ऑल ओवर इंडिया, पूरे देश भर के छात्र इसमें एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, ये केवल, ये कोई बाध्यता नहीं है कि दिल्ली सरकार ने इसको खोला है तो दिल्ली के ही छात्र इसमें एडमिशन लेंगे, ऐसा नहीं है। पूरे देश भर के छात्र अगर कोई भी इसमें पढ़ना चाहता है तो इसमें एडमिशन ले सकता है। और अभी जो फिलहाल ये 9 से 12वीं कक्षा के लिए है, ध्यान रखना, 9 से 9, 10, 11, 12, ठीक है ना, 4 क्लासेस को लिए है ये, 9 से 12वीं कक्षाओं के लिए है। और दिल्ली मॉडल वर्चुअल स्कूल के लिए आवेदन प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। तो आप लोगों को ये चीज़ है, अगर आप लोग, आपके घर में कोई बच्चे हैं, कोई भी अगर पढ़ना चाहता है इसमें तो इसमें एडमिशन ले सकता है। पर वो तो भगवान ही जाने, आगे आने वाले टाइम में ही पता लगेगा कि इसमें किस तरह की पढ़ाई होगी। बच्चे यहाँ पर अब ऑनलाइन जब होगा तो बच्चे पढ़ेंगे कि या फिर ऑनलाइन कुछ और ही चीज़ देखेंगे, है ना। एक तरफ क्लास चल रही होगी तो दूसरी तरफ कुछ और ही चीज़ देख रहे हो, ऐसा ना हो। तो इन सब चीज़ों का भी सरकार को ध्यान रखना होगा। कक्षाएं, सारी कक्षाएं ऑनलाइन होंगी और रिकॉर्डेड लेक्चर भी ऑनलाइन अपलोड किए जाएंगे, है ना। तो ये बात आप लोग याद रखिएगा। ये सारी बातें हमने इस टॉपिक से रिलेटेड बात करी। अब आगे चलते हैं, ये आप लोग यहाँ पर इंग्लिश में देख सकते हैं, Delhi chief minister Arvind Kejriwal recently started the country's first virtual school DMVS, यानी कि दिल्ली मॉडल वर्चुअल स्कूल। नाइन, नौ से बारहवीं कक्षाओं के विद्यार्थी इसमें, आ, जो है एडमिशन ले सकते हैं। और इसके अलावा पूरे देश भर से छात्र इसमें एडमिशन ले सकते हैं। केवल ये कोई बाउंडेशन भी नहीं है यहाँ पर कि केवल दिल्ली के छात्र इसमें एडमिशन लेंगे।
और क्लासेस भी, क्लासेस वगैरह, रिकॉर्डेड क्लासेस, लेक्चर वगैरह सभी कुछ ऑनलाइन यहाँ पर अपलोड किया जाएगा, ऑनलाइन प्रदान किया जाएगा। तो ये सारी बातें आप लोगों को याद रखना है। अगला जो हमारा सवाल है साथियों वो है सुमंग लीला महोत्सव के बारे में। देखो जैसा कि हाल ही में पचासवां सुमंग लीला महोत्सव शुरू किया गया है, तो आपसे पूछा है कि ये कहाँ पर शुरू हुआ है, where has the fiftieth Shumang Leela festival started recently. तो कहाँ पर इसको शुरू किया गया है? तो गाइज अगर बात करें हम इसका, तो सुमंग लीला जो त्यौहार है ये है साथियों मणिपुर का त्यौहार है। मणिपुर में पचासवां त्यौहार ये मनाया गया है, आप लोगों को याद रखना है मणिपुर के बारे में। पचासवां अखिल मणिपुर सुमंग लीला महोत्सव 2021-22 शुरू हो चुका है। कहाँ पर? इम्फाल के पैलेस कंपाउंड में, ठीक है, इम्फाल के कहाँ पर? पैलेस कंपाउंड में। ये एक रंगमंच है, आप लोगों को याद रखना है, थिएटर का पारंपरिक रूप है। यहाँ पर होता क्या है देखिए, इस, इस जो त्यौहार में ना जो महिला कलाकार होते हैं, यानी कि महिलाओं की भूमिका कौन निभाते हैं? पुरुष कलाकार, और पुरुषों की भूमिका महिला कलाकार निभाती है, है ना। बहुत ही पहले से राजा महाराजाओं के टाइम से इसको शुरू, शुरुआत हुई थी और तभी से इसको चला आ रहा है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो एक तरह से ये कॉमेडी टाइप, आ, ये जो त्यौहार है, महोत्सव है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर महिला कलाकार, जो पुरुष कलाकार होते हैं वो महिलाओं का किरदार निभाते हैं और जो महिला होती है वो पुरुषों का किरदार निभाते हैं, है ना। और महोत्सव के दौरान राज्यपाल, इसकी जो शुरुआत की गई थी, राज्यपाल ने उनचासवें अखिल मणिपुर सुमंग लीला महोत्सव 2020-21 के विजेताओं को पदक भी वितरित किए हैं। यानी कि जो उनचासवें अखिल मणिपुर जो सुमंग लीला महोत्सव हुआ था ना, उसमें जो विजेता थे उनको अब पदक दिए गए हैं, है ना। तो इनके जो पचासवां जो अखिल मणिपुर का जो विजेता होंगे उनको अगले साल दिया जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर मेडल्स प्रदान किए जाते हैं, तो आप लोग याद रखिएगा। अब आगे चलते हैं और अपना अगला जो चीज़ें हैं ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, क्या ये है साथियों हमारा इंग्लिश का ट्रांसलेटेड वर्जन। यहाँ पर आप देख सकते हैं the fiftieth all Manipur Shumang Leela festival 2021-2022 begin at कहाँ पर, ये Iboyaima Shumang Leela Sanglen palace compound Imphal, Imphal में इसको शुरू किया गया है, शांगलेन में। सुमंग लीला, इबोयामा सुमंग लीला सांगलेन में ये शुरू हुआ था इम्फाल में। और पदक वितरित किए गए हैं पिछले बार के उनचास में जो विजेता हैं उनचासवें सुमंग लीला महोत्सव के, है ना, तो उनको यहाँ पर पदक वितरित। अब ये देखो, ये बात करें अगर मैपिंग की तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये मेघालय है, ये मतलब नॉर्थ ईस्ट का मैप है ये, ठीक है, जो हमारा नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया, उसका ये मैप है, क्लियर। यहाँ पर आप अरुणाचल प्रदेश देख सकते हैं, ये अरुणाचल प्रदेश है, ये आसाम है, और यहाँ पर मेघालय है, ये नागालैंड है, ये मणिपुर है। ये देख रहे हैं आप, ये है मणिपुर साथियों। इसकी बाउंड्री यहाँ पर म्यांमार से लगती है, इसकी बाउंड्री जो है गाइस यहाँ पर म्यांमार से लगती है, इसकी बाउंड्री इधर आसाम से लगती है, यहाँ पर मिजोरम है, मिजोरम ये भी भारत का एक स्टेट है, यहाँ पर मिजोरम से लगती है और ये त्रिपुरा से लगती है, है ना। तो अब आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए नुआखाई महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? नुआखाई, नुआखाई महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? नेक्स्ट आप बताइए खारची पूजा कौन सा, कौन से राज्य का त्यौहार है? खारची पूजा, है ना। और इसके अलावा कामाख्या मंदिर कहाँ पर है? आप लोग मुझे बताइए, कामाख्या मंदिर, कामाख्या मंदिर कहाँ पर है? जल्दी से आप लोग आंसर करिए, कामाख्या मंदिर किस राज्य में है, है ना। और इसके अलावा पुंचाई, जो मिजो पुंचाई है, ये जो एक तरह से कपड़ा है साड़ी का, साड़ी, इसको जीआई टैग किस राज्य को इसका जीआई टैग दिया गया है? तो इन सभी के आंसर मुझे आप लोग करिए। और एक इसके अलावा नीचे आंसर करिए कि सब भारत में, भारत में सबसे ज़्यादा बरसात, एक सेकंड बस हमारा ये लैपटॉप हैंग कर गया है, हम्म, हो गया सही। तो आप मुझे बताइए कि भारत में सबसे ज़्यादा बरसात किस राज्य में होती है? इसका आंसर भी आप लोग करिए नीचे कमेंट सेक्शन में, है ना। और मिशमी ट्राइब, नेक्स्ट बताइए आप मुझे, मिशमी ट्राइब कौन से राज्य में पाई जाती है? मिशमी ट्राइब, है ना। और इसके अलावा नेक्स्ट आप मुझे, मुझे बताइए ईडू, ईडू मिशमी जो टेक्सटाइल है इसका जीआई टैग किस राज्य को दिया गया है? तो चलिए ये सभी आंसर आप सभी लोग नीचे कमेंट सेक्शन में करेंगे और ऑफलाइन जरूर करिएगा इन सभी कमेंट सेक्शन में, ऑफलाइन कमेंट में इन सभी के आंसर, मतलब आंसर करिएगा और है ना। तो ये सभी आंसर आप लोग करेंगे नीचे। हम आगे चलते हैं। ये तो होगी हमारा आज का डिस्कशन। अब हम लोग जो है साथियों आज के सवाल और हम लोग देख लेते हैं जिसका आंसर नीचे आप लोगों को कमेंट सेक्शन में करना है। सवाल ये है साथियों कि हाल ही में किस देश के पूर्व नेता और नोबेल शांति पुरस्कार विजेता मिखाइल गोर्बाचेव का निधन हो गया है? तो आप लोगों को बताना है किस देश के पूर्व नेता हैं ये और नोबेल शांति पुरस्कार विजेता, इनको नोबेल शांति पुरस्कार भी मिला था इनको। तो जल्दी से आप सभी लोग आंसर करेंगे नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर क्या है। ठीक है, एक सवाल तो ये हो गया आज का जिसका आंसर करना आप लोगों को नीचे। दूसरा सवाल ये है, आज दो सवाल हैं। हाल ही में ओएनजीसी के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका भी आंसर आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में करेंगे। Who has been appointed as the interim chairman of ONGC, यानी कि oil and natural gas corporation, इनके चेयरमैन, इंटरिम चेयरमैन नियुक्त किया गया है। अभी तक अलका मित्तल थी, आप लोगों की जानकारी के लिए बता देता हूं मैं, अलका मित्तल थी, लेकिन अब अलका मित्तल की जगह इंटरिम चेयरमैन किसको बनाया गया है ये आप लोग नीचे आंसर करेंगे। तो चलिए हम आगे चलते हैं और अब कर लेते हैं हम साथियों क्विक रिवीजन। कल का रिवीजन कर लेते हैं फटाफट तरीके से क्विक रिवीजन, यानी कि आज कितनी तारीख है, दो, हम एक अगस्त का, या सॉरी अगस्त नहीं सितंबर, एक सितंबर का क्विक रिवीजन कर लेते हैं गाइज। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं अपना पहला सवाल। हमारा जो पहला सवाल है गाइज वो है, प्रतिवर्ष लापता विवादों के पीड़ितों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है गाइज? ये मनाया जाता है तीस अगस्त। Right answer A.
नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ ने नए चुनाव होने तक किसे संघ के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो गाइज ये चुना गया है right answer option C, option C is the right answer, Adille Sumariwalla को चुना गया है। नेक्स्ट है गाइज, हाल ही में किस देश की संसद को भंग कर दिया गया है? तो जैसा कि हमने कल बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, इराक की संकट संसद को साथियों यहाँ पर जो पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है, राजनीतिक संकट उत्पन्न हो चुका है, हो रहा है, और यहाँ पर इराक की जो संसद है इसको भंग कर दिया गया है। Option C, option B is the right answer. Next, Bharat UAE संयुक्त आयोग की चौदहवीं बैठक की सह अध्यक्षता किसके द्वारा की गई है? तो गाइज ये किसके द्वारा की गई है? ये की गई है गाइज हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, है ना। भारत यूएई यानी कि यूएई की, यूएई की विजिट पर हैं हमारे जो विदेश मंत्री हैं, इनके द्वारा ये जो चौदहवीं बैठक की सह अध्यक्षता की गई है। तो right answer option C. Next है साथियों, चर्चा में रहा आर्टेमिस मिशन के तहत किस स्पेसक्राफ्ट का प्रयोग किया जाएगा? तो देखो आर्टेमिस मिशन के तहत साथियों ये जो ओरियन स्पेसक्राफ्ट है इसको भेजा जा रहा है चंद्रमा पर, चंद्रमा के चक्कर काटेगा, जगह देखेगा, वहां पर टेस्टिंग करेगा। तो ये right answer option A, option A is the right answer, आप लोगों को याद रखना है ओरियन स्पेसक्राफ्ट। नेक्स्ट है the global intersection of talent and real estate शीर्षक रिपोर्ट के अनुसार एशिया प्रशांत क्षेत्र में शीर्ष प्रौद्योगिकी केंद्रों की सूची में बीजिंग के बाद दूसरे स्थान पर है। तो साथियों बीजिंग के बाद दूसरे स्थान पर है बेंगलुरु। तो option A is the right answer, आप लोगों को याद रखना है। शीर्ष प्रौद्योगिकी केंद्रों की सूची में बीजिंग के बाद दूसरे स्थान पर कौन है? बेंगलुरु। नेक्स्ट गाइस, हाल ही में जारी की गई एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार देश में सर्वाधिक रेप केस किस राज्य में दर्ज किए गए हैं? तो गाइज ये दर्ज किए गए हैं राजस्थान में। Option A is the right answer. Clear, चलते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा सवाल है गाइज कि हाल ही में जारी की गई ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार दुनिया का तीसरा सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो गाइज दुनिया का तीसरा सबसे अमीर व्यक्ति बन गया है गौतम अडानी। ठीक है, तो right answer option C. Next है दोस्तों, सड़सठवें यानी कि सिक्सटी सेवंथ फिल्म फेयर पुरस्कार 2022 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो गाइज ये किया गया शेरशाह को। Option B is the right answer. Clear guys. और नेक्स्ट हमारा, हाल ही में किस राज्य द्वारा मुख्यमंत्री उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना की शुरुआत की गई है? तो गाइज ये की गई है उत्तराखंड के द्वारा। Option D is the right answer. तो ये थी साथियों आज की डिस्कशन और ये हमारे बैचेस के बारे में इंफॉर्मेशन जो हमारे बैच चल रहे हैं missionsdm 2.0 और समर्पण बैच। तो गाइज अगर आपको missionsdm 2.0 लेना है, आप uppcs की तैयारी कर रहे हैं, तो ये बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव बैच है, आप लोगों को बहुत अच्छा बैच है। यहाँ पर आप लोगों को होल प्रिपरेशन बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिवली बहुत ही पूरी प्रिपरेशन कराई जाएगी। चाहे आप प्रीलिम्स की तैयारी करना चाह रहे हैं, मेंस की, इंटरव्यू की, तीनों ही फेजेस की आप लोगों को बहुत अच्छे से तैयारी कराई जाएगी missionsdm 2.0 से, है ना। यहाँ पर आप लोगों को पीडीएफ मिलेंगी, क्लास नोट्स मिलेगा, टेस्ट होंगे डेली बेस, डेली आपकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होगी, और क्या चाहिए, सब कुछ तो है इसमें, है ना। इसके अलावा लाइव क्लासेस चलेंगी एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा और हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में रहेगा ये, चाहे आप किसी भी लैंग्वेज से आपकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, दोनों ही लैंग्वेज में ये रहेगा, है ना। और अब बात करते हैं इसकी 77% जो डिस्काउंट है, जैसा मैं पहले बता था 31 अगस्त तक था, लेकिन अब इसको साथियों आगे बढ़ा दिया गया, अब ये 5 सितंबर तक कर दिया गया है, आप लोगों को याद रखना है। अब अगर बात करें कि ये बैच कब से स्टार्ट हो रहा है, अगर साथियों हम इसकी स्टार्टिंग की बात करें तो देखिए ये जो बैच है गाइज वो 5 सितंबर से ही शुरू हो जाएगा। क्लियर? ये तो रही missionsdm 2.0 की बात। अब हम बात करें समर्पण बैच के बारे में, तो गाइज जो समर्पण बैच है वो यूपी के आरओ और एआरओ की प्रिपरेशन के लिए है, है ना। आरओ और एआरओ की प्रिपरेशन के लिए यहाँ पर आप, आप लोगों की आरओ और एआरओ की बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन कराई जाएगी और लगभग 300 घंटे का स्मार्ट कार्यक्रम ये तैयार किया गया है आप लोगों के लिए। पर डे 2 लाइव क्लासेज होंगी, इसके अलावा रिकॉर्डेड क्लासेज भी आप लोगों के लिए प्रदान की जाएंगी और आप लोगों के लिए टेस्ट होंगे डेली बेसिस पर। और इसके अलावा मैं बात करूं क्लास माध्यम कौन सा होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा और साप्ताहिक मूल्यांकन भी आप लोगों के लिए कराया जाएगा। 77% का डिस्काउंट इस पर भी चल रहा है। कब तक है? डेट आगे बढ़ा दी गई है 77% डिस्काउंट की 5 सितंबर तक। और ये जो बैच कब से शुरू हो रहा है? 5 सितंबर से ये शुरू हो रहा है। करते हैं कि जो डिस्काउंट है ये आप कैसे लेंगे, तो देखो आप लोगों को कुछ नहीं करना, सिंपली ये वाला कोड यूज करना है आप लोगों को। जब आप डिस्काउंट लेने के लिए जाएंगे ना, जब आप फ़ोन वगैरह करेंगे कुछ भी, तो आप लोगों को कोड बताना है ई डी फोर डबल जीरो, है ना। तो आप लोगों के लिए ये डिस्काउंट अवेलेबल हो जाएगा 77% का। इसके अलावा और बाकी की सारी जानकारियों के लिए आप लोग इस नंबर पर कॉल करके भी पूछ सकते हैं। तो साथियों ये तो थी आज की डिस्कशन। उम्मीद करता हूँ डिस्कशन आपको अच्छी लगी होगी, नॉलेजफुल लगी होगी, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, है ना, इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी इन्फॉर्मेशन थी। तो इसी के साथ में चलिए अब हम लोग जो है अपने सेशन को एंड करते हैं। और इसके अलावा आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में, ऑफलाइन कमेंट में नीचे आप लोग एक प्यारा सा कमेंट जरूर छोड़ के जाइएगा कि जो है ये सेशन आपको कैसा लगा, इन सब चीज़ों के बारे में, है ना। एक प्यारा सा कमेंट छोड़ेंगे और इसके अलावा जो है आप लोग सेशन को जल्दी से शेयर कर देंगे और सेशन को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है ना, क्योंकि इससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए बहुत अच्छा अच्छा, अ, कंटेंट तैयार करने के लिए। तो चलिए अब इसी के साथ में सेशन का एंड करते हैं। Thank you, thank you so much.